आपके पास iqoo z7 pro है, neo 7 Pro या कोई और फ़ोन है, तो यहाँ पे आप notification animation change कैसे कर सकते हैं। notification animation इफ़ेक्ट यानी कि ambient light इफ़ेक्ट भी बोल सकते हैं, dynamic effect भी बोल सकते हैं। तो जब आप setting पे जाते हैं ना, तो ऐसे करके स्क्रॉल करेंगे, इस टाइप से dynamic effect का ऑप्शन देखने को मिलेगा, स्क्रॉल, अ, क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको, अ, ambient light effect का ऑप्शन मिलेगा, क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे तो इन नोटिफिकेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब notification app क्लिक करके हम चेक कर लेते हैं कि किस किस पे हमें चाहिए। जिसका हमें ज़्यादा स्पेशल है नोटिफिकेशन उसे हम ऑन कर देंगे ऐसे करके। जैसे फेसबुक और ये फ्री फायर मैक्स को मैंने ऑन कर दिया है और ये क्रोम को भी कर देती हूँ। आप चाहो तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऑल हो जाएगा, ऑल, ऑल नहीं करना है तो बंद कर देंगे। तो मान लो यहाँ पे मैंने दो तीन कर दिए, तो इन पे एनिमेशन का जो लाइट इफेक्ट होगा ना वो ऐसा होगा कि ऐसे करके क्लिक करेंगे ना तो ऐसे किनारियों पे लाइट जलेगी जब भी नोटिफिकेशन आएगा तो, या फिर ऐसे। तो जो इफेक्ट आपको पसंद आ रहा है वो आप लगा लेंगे। तो मैं ये वाला करके अप्लाई पे क्लिक कर दूंगी तो ये set हो गया। जब भी नोटिफिकेशन आएगा तो इस टाइप से लाइट जलेगी साइड में, ठीक है। इसके बाद बैक कर लेंगे। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।